Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। That is topic is international organisations. Okay, अब आप देखते हैं बहुत सारे international organizations हैं जो अभी न्यूज़ में हैं और उनके रिगार्डिंग हेडक्वार्टर्स पूछे जाते हैं, <clears throat> वो कब इस्टेब्लिश हुई ये पूछा जाता है, उनके प्रेजेंटली हेड कौन है ये पूछा जाता है और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हो सकते हैं पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन से। तो सारी चीज़ें मैं एक सिंगल लेक्चर में कवर करूंगा। याद रखिएगा इस टॉपिक से मैं अभी बता रहा हूँ आपके एग्जाम में क्वेश्चन डन है कि आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ओके, तो इस टॉपिक को ज़रूर देखिएगा, एंड तक इस लेक्चर को ज़रूर देखिएगा क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन ज़रूर आएगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं international organizations के लिए क्या क्या है और कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, उनके क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। ओके, तो सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन जो मैं डिस्कस करने वाला हूँ that is United nation, जिसको आप यूएनओ भी कहते हैं, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, पहला पॉइंट, एस्टैब्लिश कब हुआ? 24 अक्टूबर 1945। ओके, इसलिए हम 24 अक्टूबर को यूएन डे भी सेलिब्रेट करते हैं। नेक्स्ट, इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क सिटी में। ओके, सेक्रेटरी जनरल याद रखिएगा एंटोनी गुटरस जो है पुर्तगाल से बिलोंग करते हैं, वो एट प्रेजेंट सेक्रेटरी जनरल है। ओके, और अभी 2023 में सेवेंटी एथ प्रेसिडेंट बने हैं यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के, और वो कौन अपॉइंट हुए तो उनका नाम है डेनिस फ्रांसिस, जो कि टीएनटी याद रखिए ट्रिनिडाड एंड टोबैगो के बिलोंग करते हैं और पहली बार उस कंट्री के याद रखिएगा कोई प्रेसिडेंट अपॉइंट हुआ था। तो सेवेंटी एथ प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए थे यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली 2023 में, एक Current Affairs में न्यूज़ में भी था। ओके, नेक्स्ट परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव जो है याद रखिएगा रुचिरा काम्बोज जो है, वो याद रखिए रुचिरा काम्बोज जो है that is permanent representative of India in UNO. Okay, तो कुछ पॉइंट्स हैं जो मैंने बता दिए एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। तो आप देख सकते हैं मैंने एस्टैब्लिशमेंट, हेडक्वार्टर्स, हेड तो बताई, प्लस साथ साथ में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी बताए यूएनओ के। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। नेक्स्ट क्या है? That is United Nation Security Council, again important है। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की बात करें तो यूएन के ही पार्ट्स हैं, याद रखिएगा। तो उसमें यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 24 अक्टूबर 1945 में ही फॉर्म होता है, ऑफकोर्स यूएन का ही पार्ट है क्योंकि हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क यूएसए है। परमानेंट मेंबर्स इसमें 5 परमानेंट मेंबर्स होते हैं जिनके पास वीटो पावर होती है, जिनका नाम है China, France, Russia, USA and UK. तो किसी भी बात पे किसी भी वोटिंग होती है अगर उसमें वीटो कर देते हैं तो वो वोटिंग डाइल्यूट हो जाती है। तो ये पावर से रहता है परमानेंट मेंबर्स के पास। तो 5 परमानेंट मेंबर्स हैं और इसमें 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं, मतलब टोटल देखा जाए तो 15 मेंबर्स होते हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है World Bank Group. Okay, form कब हुआ था? जुलाई 1944 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? वॉशिंगटन डीसी, याद रखिएगा। प्रेसिडेंट कौन है? अभी एट प्रेजेंट इंडियन ओरिजिन है अजय बांगा, जो कि एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। एमडी और चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर कौन है? याद रखिएगा अंशुल कांत, ये एग्जाम में पूछ सकते हैं आपसे। और चीफ इकोनॉमिस्ट कौन है? वो है इंदरमीत गिल। तो ये सारी Appointments याद रखिएगा, एग्जाम पर्सपेक्टिव से आपके एग्जाम में आ सकती है, इसलिए आपको याद रखना है। तो ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन पे आते हैं, that is UNICEF, United Nation Children Emergency Fund, full form है इसका।
इलेवन दिसंबर 1946 पे फॉर्म होता है। हेडक्वार्टर जो है न्यूयॉर्क यूएसए में है और इसका एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, याद रखिए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का नाम आपको याद रखना है, वो कौन है, that is Catherine M Russell, याद रखिए। तो कैथरीन रसल जो है वो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है UNDP, United Nation Development Programme. Okay, establish होता है ट्वेंटी सेकेंड नवंबर 1965 में। हेडक्वार्टर जो है वो न्यूयॉर्क सिटी में है और चेयरमैन जो है अकिम स्टेनर जो है, याद रखिएगा, that is the chairman of United Nation Development Programme. Okay, next organisation आती है that is UNWFP, full form क्या है, United Nation World Food Programme. ये न्यूज़ में इसलिए भी था, 2020 में इसको Nobel Prize मिला था, नोबल पीस प्राइज मिला था, इसलिए न्यूज़ में था। ओके, एस्टैब्लिश होता है नाइनटीन दिसंबर 1961 में, हेडक्वार्टर रोम इटली में है, याद रखिएगा। और सी मैकलिन जो है वो याद रखिए, सी मैकलिन जो है वो उसके हेड है। तो इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2020 में ये न्यूज़ में भी आया था because of the Nobel Prize in peace. Okay, next है FAO, Food and Agriculture Organisation, establish कब हुआ, सिक्सटीन अक्टूबर 1945 में। हेडक्वार्टर है अगेन रोम इटली जो है वो इसका हेडक्वार्टर है। और याद रखिए क्यू डोंग्यू जो है, याद रखिए चाइना से बिलोंग करते हैं, क्यू डोंग्यू जो कि अभी एट प्रेजेंट क्या है, डायरेक्टर जनरल है किसके, एफएओ के। ओके, नेक्स्ट आता है W H O, World Health Organization, seventh April 1948 में एस्टैब्लिशमेंट ईयर है और जिनेवा स्विट्जरलैंड जो है वो इसका हेडक्वार्टर है। प्रेसिडेंट याद रखिए टेड्रोस जो है, this is very important क्योंकि जब कोरोना चला था तब टेड्रोस बहुत न्यूज़ में रहते थे, तो वो याद रखिएगा एट प्रेजेंट कौन है, इसके हेड है। ओके, नेक्स्ट आता है I L O, International Labour Organization, eleventh April 1919 में फॉर्म होता है, हेडक्वार्टर अगेन जिनेवा स्विट्जरलैंड और चेयरमैन याद रखिए गिलबर्ट होंगबू जो है, याद रखिए गिलबर्ट जो है वो एट प्रेजेंट क्या है, इसके चेयरमैन है किसके, याद रखिएगा that is I L O, International Labour Organization. Next आता है UNESCO, United Nation Education Scientific and Cultural Organization, establish होता है सिक्सटीन नवंबर 1945 में, हेडक्वार्टर है पेरिस फ्रांस। और याद रखिएगा एंड्रे जो है वो याद रखिए चेयरमैन है किसके, यूनेस्को के, तो एंड्री आपको याद रखना है chairman of UNESCO. Okay, next आता है UNEP, United Nation Environment Programme, establish होता है फिफ्थ जून 1972 को, इसीलिए हम फिफ्थ जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है, हेडक्वार्टर है नायरोबी केन्या और इंगर एंडरसन जो है वो याद रखिए इसके चेयरमैन है, तो चेयरमैन भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट आता है W W F World Wide Fund for Nature, twenty ninth April 1961 में फॉर्म होता है, हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड, ग्लैंड जो स्विट्जरलैंड में वो इसका हेडक्वार्टर है। और आदिल नजम जो पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं वो एट प्रेजेंट क्या है, चेयरमैन है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के। ओके, नेक्स्ट आता है I U C N, International Union of Conservation of Nature, short form है आई you C N, form हुआ था फिफ्थ अक्टूबर 1948 में। हेडक्वार्टर अगेन ग्लैंड स्विट्जरलैंड जो है इसका हेडक्वार्टर है। और ब्रूनो याद रखिए डायरेक्टर जनरल कौन है, ब्रूनो, तो याद रखिए ब्रूनो के नाम से आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट आता है World Trade Organization, very famous W T O, ओके, स्टैब्लिश होता है फर्स्ट जनवरी 1995 में, हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड। और याद रखिएगा नगोजी ओकोन्जो जो है वो एट प्रेजेंट वुमेन है, याद रखिएगा चेयरमैन है। ओके, और डब्ल्यू टी ओ मैं बताऊं ये फॉर्म हुआ था नाइनटीन फिफ्टी, 1995 में और इसे रिप्लेस किया था बहुत इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन को जिसको कहते हैं हम GATT, general agreement of trade and tariff. ये 1947 में बना था, इसको रिप्लेस करके ही डब्ल्यू टी ओ बनाया गया। तो कभी-कभी यही पूछते हैं डब्ल्यू टी ओ ने किसको रिप्लेस किया था, तो यार देखिए गैट को रिप्लेस करके डब्ल्यू टी ओ आया था पिक्चर में। ओके, नेक्स्ट है United Nation World Tourism Organisation, that is U N W T O, establish हुआ था फर्स्ट नवंबर 1975 में। हेडक्वार्टर है मैड्रिड स्पेन, याद रखिए स्पेन जो है इसका हेडक्वार्टर है। सेक्रेटरी जनरल याद रखिएगा जुरब, जुरब जो है एट प्रेजेंट सेक्रेटरी जनरल है यूएनडब्ल्यूटीओ के, याद रखिए वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन के। नेक्स्ट आते हैं United Nation High Commissioner for Refugee, याद रखिएगा United Nation High Commissioner for Refugee, short form है यूएनएचसीआर। स्टैब्लिश हुआ फोर्टीन दिसंबर 1950 में, हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड है। और जो चीफ है इसके याद रखिएगा फिलिपो, फिलिपो जो है एट प्रेजेंट चीफ है यूएनएचसीआर के। ओके, और ये इंपॉर्टेंट इसलिए इसको Nobel Prize मिल चुका है 1954 में, 1981 में, दोनों में इसको Nobel Prize मिल चुका है। ओके, नेक्स्ट है UNHRC, United Nation Human Right Council, याद रखिएगा United Nation Human Right Council establish हुआ फिफ्टींथ मार्च 2006 में, हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड, याद रखिए हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड। और, अ, वक्लव याद रखिएगा, वक्लव जो है एट प्रेजेंट चेयरमैन है किसके, यूएनएचआरसी के, तो इंपॉर्टेंट है इसके चेयरमैन भी याद रखना है। नेक्स्ट आता है ISA, International Solar Alliance, important है, थर्टी नवंबर 2015 में स्टैब्लिश होता है। हेडक्वार्टर जो है गुरुग्राम हरियाणा, इंडिया में हेडक्वार्टर है इसलिए इंपॉर्टेंट है। और अजय माथुर जो है वो डायरेक्टर जनरल है, तो इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया में देखिए कोई इंस्टीट्यूशन का हेडक्वार्टर, इसलिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है ये। ओके, नेक्स्ट आता है International Committee of Red Cross, establish हुआ नाइन्थ फेब 1863 में, जेनेवा स्विट्जरलैंड हेडक्वार्टर है। और याद रखिएगा एगर करके हैं, ठीक है, मिर्जाना एगर जो है वो एट प्रेजेंट, अ, प्रेसिडेंट है और इसको भी Nobel Prize मिल चुका है 1917 में, peace prize, Nobel peace prize 1917, 1944 और 1963 में 3 टाइम्स इसको Nobel Prize मिल चुका है। ओके, नेक्स्ट आते हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ में, अ, 27 दिसंबर 1945 में स्टैब्लिश होता है। हेडक्वार्टर जो है वॉशिंगटन डीसी है और एमडी जो है क्रिस्टलिना, याद रखिए क्रिस्टलिना जो है एट प्रेजेंट एमडी है। और चीफ इकोनॉमिस्ट कौन है, पेरी ओलिवर जो है वो चीफ इकोनॉमिस्ट है आईएमएफ के। तो पूछा जाता है आईएमएफ के। कमेंट बॉक्स में बताइए आईएमएफ में मेंबर्स कितने हैं, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए कि आईएमएफ में मेंबर्स कितने हैं। नेक्स्ट आता है इंटरपोल, ठीक है, इंटरनेशनल पुलिस जिसको आप कहते हैं, स्टैब्लिश हुआ था सेवेंथ सितंबर 1923 में। लियोन फ्रांस जो है इसका हेडक्वार्टर है। और अहमद नसीर जो है, याद रखिए एट प्रेजेंट चेयरमैन है किसके, इंटरपोल के। नेक्स्ट आता है FATF, that is Financial Action Task Force, 1989 में स्टैब्लिश होता है। हेडक्वार्टर जो है पेरिस फ्रांस में है। और टी राजा कुमार, याद रखिएगा एट प्रेजेंट क्या है, चेयरमैन है टी राजा कुमार। ओके, नेक्स्ट आता है NATO, North Atlantic Treaty Organization, NATO. Okay, स्टैब्लिश हुआ फोर्थ अप्रैल 1949 में। ब्रुसेल्स बेल्जियम जो है, याद है ब्रुसेल्स बेल्जियम जो है वो इसका हेडक्वार्टर है। ओके, नेक्स्ट आता है W E F World Economic Forum, establish हुआ जनवरी 1971 में। स्विट्जरलैंड क्लोनी जो जगह है, याद रखिए स्विट्जरलैंड में है, वो इसका हेडक्वार्टर है। और चेयरमैन याद रखिएगा that is Klaus, Klaus जो है एट प्रेजेंट चेयरमैन है किसके, that is W E F World Economic Forum. Next आता है I O C International Olympic Committee, establish होता है ट्वेंटी थर्ड जून 1894 में। हेडक्वार्टर याद रखिएगा लुसान स्विट्जरलैंड में, इंपॉर्टेंट है लुसान स्विट्जरलैंड पूछा जाता है। और थॉमस बैश जो है एट प्रेजेंट क्या है, चेयरमैन है आईओसी के। ओके, नेक्स्ट आता है FIFA, International Federation of Association of Football, full form है फीफा का। ट्वेंटी फर्स्ट मई टू नाइनटीन हंड्रेड फोर में स्टैब्लिश होता है। और ज्यूरिच स्विट्जरलैंड जो है वो इसका हेडक्वार्टर है। गिलानी जो है याद रखिएगा एट प्रेजेंट फीफा का चेयरमैन है। याद रखिए फीफा फुटबॉल जो देखते हैं उनको जरूर पता होगा। ऐसे ही हॉकी का अगर बात करूँ तो F I H International Hockey Federation इसका फुल फॉर्म है। सेवन्थ जैन 1924 में स्टैब्लिश होता है। हेडक्वार्टर अगेन लुजान स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है। और चेयरमैन याद रखिए तैयाब इकराम, तैयाब इकराम जो है एट प्रेजेंट चेयरमैन है। ओके, नेक्स्ट है ICC International Cricket Council, important है, स्टैब्लिश होता है फिफ्टींथ जून 1909 में। ओके, और दुबई यूएई जो है वो इसका हेडक्वार्टर याद है, दुबई यूएई। और ग्रेग बार्कलेस जो है वो एट प्रेजेंट क्या है, चेयरमैन है आईसीसी के। आगे बात करें ए, कुछ इंस्टीट्यूशन की, जैसे सार्क आता है, बड़ा इंपॉर्टेंट ग्रुप है, South Asian Association for Regional Cooperation, establish हुआ एट्थ दिसंबर 1985 में। काठमांडू नेपाल जो है वो इसका हेडक्वार्टर है। और इसमें टोटल मेंबर्स आप देखें एट मेंबर्स हैं, that is India, Afghanistan, Pakistan, Nepal, Bangladesh, Sri Lanka, Bhutan and Maldives, ये एट मेंबर्स हैं। चाइना इसका मेंबर नहीं है, ये आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट ग्रुप की बात करें BRICS plus, this is important, BRICS plus अभी न्यूज़ में भी है। देखिए ब्रिक्स की बात करूँ तो ब्रिक्स आप सबको पता होगा, Brazil, Russia, India and China, और ये 2006 में एस्टैब्लिश होता है, बट इसमें साउथ अफ्रीका जो है वो आप देखें 2010 में ऐड हो जाता है। तो टोटल इसमें मेंबर्स आप देखेंगे टोटल ब्रिक्स में पाँच मेंबर्स थे, ठीक है। बट अभी आप देखेंगे फर्स्ट जैन 2024 से, फर्स्ट जैन 2024 से इसको ब्रिक्स प्लस कहा जा रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें फाइव मेंबर्स जो है वो और ऐड हो गए हैं। वैसे सिक्स मेंबर्स ऐड हो रहे थे, बट अर्जेंटीना ने रिजेक्ट कर दिया ऑफर टू ज्वाइन ब्रिक्स, तो अभी फाइव मेंबर्स ही ऐड हुए हैं। वो फाइव मेंबर्स कौन है? Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia and UAE. But इसका नाम जो है अनऑफिशियल तरीके से ब्रिक्स प्लस रखा गया है, ऑफिशियली तो अनाउंस नहीं किया है, बट इसको ब्रिक्स प्लस कहा जा रहा है। तो अब टोटल मेंबर्स आप देखें पाँच पहले थे, पाँच और आ गए, मतलब दस मेंबर्स हो गए। और अर्जेंटीना ने याद रखिए डिक्लाइन कर दिया ऑफर टू ज्वाइन ब्रिक्स। तो ये भी आपको याद रखना है कि ब्रिक्स एक इंपॉर्टेंट ग्रुप है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो देखिए नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन जो है, जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, वो है बिम्स्टेक। ठीक है, सबसे पहले बिम्स्टेक होता क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है? तो फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए बिम्स्टेक का फुल फॉर्म क्या है, क्योंकि आपसे पूछ सकते हैं इसमें टी का मतलब क्या है, ई का मतलब क्या है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। ओके, दूसरी बात, ये बिम्स्टेक फॉर्म कब हुई? ये फॉर्म हुई सिक्स जून 1997 में।
थर्ड क्वेश्चन ये होगा कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है। हेडक्वार्टर बांग्लादेश ढाका में है और इसमें टोटल सेवन मेंबर्स हैं। कैसे याद कर सकते हैं? देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये बिम्स्टेक में सेवन आपको अल्फाबेट्स दिख रहे हैं, तो याद रखिएगा सेवन मेंबर्स हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। इंडिया है, भूटान है, इंडिया की बॉर्डरिंग कंट्रीज हैं, बांग्लादेश है, नेपाल है, श्रीलंका है, थाईलैंड एंड म्यांमार है। तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे आपको यहाँ पर चाइना नहीं दिख रहा है, यहाँ पर आपको पाकिस्तान नहीं दिख रहा है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है, क्योंकि ऑप्शंस में इस तरह क्वेश्चन फ्रेम किए जाएंगे। और सेक्रेटरी जनरल कौन है? याद रखिए तांजन जो है, जो भूटान से बिलोंग करते हैं, वो एट प्रेजेंट सेक्रेटरी जनरल है बिम्स्टेक के। तो बिम्स्टेक भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट ग्रुप है, ठीक है, और पाकिस्तान नहीं है, that is why it is very important. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन की ओर मूव करते हैं। यह है एशियान। एशियान का पहले तो फुल फॉर्म पता होना चाहिए, association of South East Asian nation, ये इसका फुल फॉर्म है। ये एस्टैब्लिश कब हुआ? एट अगस्त 1967 में ये एस्टैब्लिश होता है, ठीक है, ये याद रखना है। हेडक्वार्टर का है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इंडोनेशिया में जकार्ता जो है वो इसका हेडक्वार्टर है और इसके जो मेंबर्स हैं वो टेन मेंबर्स हैं और इंडिया इसका मेंबर नहीं है, याद रखिएगा इंडिया एशियान का मेंबर्स नहीं है। कमेंट बॉक्स में आपको मुझे एशियान के टेन मेंबर्स कौन-कौन से हैं या मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, क्योंकि मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में पढ़ाया हुआ है। तो कमेंट बॉक्स में एशियान के देखिए मैंने नाम लिख रखे हैं, आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है एशियान के टेन मेंबर्स कौन-कौन हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है एससीओ, बड़ा इंपॉर्टेंट ग्रुप है, शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। ओके, ये स्टैब्लिश हुआ था फिफ्टींथ जून 2001 में, ठीक है, और इसको पहले कहा जाता था शंघाई फाइव भी कहा जाता था, ठीक है, पहले शंघाई फाइव कहा जाता था, लेकिन अब इसको शंघाई कॉपरेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो स्टैब्लिश कब हुआ? 2001 में। ओके, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है बीजिंग, दैट इज चाइना में इसका हेडक्वार्टर है। ऐसे शंघाई मत लगा देना इसका हेडक्वार्टर, क्योंकि ऑप्शन में शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर शंघाई जरूर दिए रहते हैं, बट याद रखिए इसका करेक्ट आंसर बीजिंग है। इसमें टोटल नाइन मेंबर्स हैं और ईरान इसका अभी लेटेस्ट मेंबर बना है, तो टोटल इसमें नाइन मेंबर्स हो गए हैं। और इंडिया पाकिस्तान भी इसके मेंबर है। 2017 में इंडिया और पाकिस्तान इस एससीओ के मेंबर बने थे। ओके, और एट प्रेजेंट सेक्रेटरी जनरल याद रखिए कि जांग मिंग जो है वो एट प्रेजेंट सेक्रेटरी जनरल है, तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ये ऑर्गेनाइजेशंस में अभी आपको पढ़ा रहा हूँ कि ऑर्गेनाइजेशंस एग्जाम पर्सपेक्टिव से उनका हेडक्वार्टर, स्टैब्लिशमेंट ईयर, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। एनडीबी, अभी मैंने ब्रिक्स बताया आपको, याद रखिए, फिर ब्रिक्स प्लस की बात की मैंने, जो अब नया हो गया है कि उसमें नए फाइव मेंबर्स ऐड हो गए हैं, उसी का एक बैंक है ब्रिक्स बैंक जिसको हम कहते हैं, और इसका दूसरा नाम है new development bank, okay, NDB. ये स्टैब्लिश हुआ था फिफ्टींथ जुलाई 2014 में, याद है इसको ब्रिक्स बैंक के नाम से जानते हैं। इसका हेडक्वार्टर शंघाई में है, दैट इज चाइना। इसकी प्रेसिडेंट अभी ब्राजील की जो, अ, फॉर्मर प्रेसिडेंट रही हैं उनका नाम था, अ, डिल्मा रोसेफ, वो एट प्रेजेंट प्रेसिडेंट है न्यू डेवलपमेंट बैंक की। ओके, और मैंने अभी आपको बताया ब्रिक्स की कंट्री से मिलकर इस बैंक को बनाया है, इसको हम ब्रिक्स बैंक भी कहते हैं। बट एट प्रेजेंट इसमें आप देखेंगे नाइन मेंबर्स हैं, ठीक है। एट प्रेजेंट ब्रिक्स बैंक में कितने मेंबर्स हैं? नाइन मेंबर्स हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। ये है वो नाइन मेंबर्स। पहले तो ब्रिक्स की जो कंट्रीज हैं that is B R I C S, ये तो सारे मेंबर्स हैं ही, that is Brazil, Russia, India, China and South Africa. और इसके मेंबर्स कौन है? बांग्लादेश भी है, इजिप्ट भी है, यूएई भी है और उरुग्वे है। याद रखिएगा ये ब्रिक्स बैंक के मेंबर्स हैं, ठीक है।
ब्रिक्स ग्रुप जो है उसमें अभी 5 मेंबर्स ऐड हुए, जो मैंने अभी कुछ देर पहले ही आपको बताया वो अलग है। ये ब्रिक्स बैंक के मेंबर्स 9 जो है टोटल वो अलग है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट आता है ए आई आई बी बैंक। ये आई आई बी बैंक क्या है? एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, ठीक है। ये स्टैब्लिश हुआ था सिक्सटीन्थ Jan 2016 में। इसका हेडक्वार्टर भी बीजिंग चाइना है, ठीक है। जिस तरह एस सी ओ का हेडक्वार्टर बीजिंग में है, वैसे ए आई आई बी का भी हेडक्वार्टर बीजिंग में है। इसके एट प्रेजेंट चेयरमैन जो है जिन लिकुन जो है वो याद रखिए एट प्रेजेंट चेयरमैन है, ठीक है। India, yes, India A I B का भी मेंबर है, ओके। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बैंक है A D B, Asian Development Bank. ये बैंक स्टैब्लिश हुआ था 19 दिसंबर 1966 में। इसका हेडक्वार्टर है मनीला फिलीपींस में। चेयरमैन जो है याद रखिएगा मसा, मसात्सुगु जो है एट प्रेजेंट इसके चेयरमैन है। वाइस प्रेसिडेंट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडियन है अशोक लवासा, ये एग्जाम में पूछ सकते हैं, आपको याद रखना है। इसके मेंबर कंट्रीज अगर देखा है 68 मेंबर कंट्रीज हैं, ठीक है। India, yes, India Asian Development Bank का मेंबर है, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है ओपेक। ओपेक क्या है? Organisation of petroleum exporting countries, इसका एस्टैब्लिश हुआ था 1960 में, ओके। हेडक्वार्टर है वियना ऑस्ट्रिया में, इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर याद रखिएगा। और हैथम याद रखिएगा एट प्रेजेंट क्या है, सेक्रेटरी जनरल है ओपेक के, ओके। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। और ऑफकोर्स ओपेक का इंडिया मेंबर होगा क्या? ऑफकोर्स नहीं होगा, पेट्रोलियम से रिलेटेड है तो इंडिया मेंबर नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आता है W I P O. What is W I P O? World Intellectual Property Organization, ठीक है, जो स्टैब्लिश हुआ था 1967 में, ओके। हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड और डायरेक्टर जनरल है डेरेन टैंग। तो याद रखिए ओपेक डब्ल्यू I P O का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? That is Geneva Switzerland पे, ठीक है। तो ये थे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस। बट अब मैं आपको कुछ चीज़ और बताऊंगा ट्रिक याद करने की, चीज़ें याद करने की। जैसे कि मैं आपको जो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है वहां पर कौन कौन से कुछ अदर हेडक्वार्टर्स भी हैं, अदर अदर ऑर्गेनाइजेशंस के हेडक्वार्टर्स है, वो मैं आपको याद करा देता हूँ। जेनेवा स्विट्जरलैंड में याद रखिएगा, अभी मैंने बताया था International Committee of Red Cross, Red Cross की बात की, इसका हेडक्वार्टर वहां पर है, ठीक है। CERN, this is very important, what is this? European Organisation for Nuclear Research, इसका भी हेडक्वार्टर पूछा जाता है, सेम यार जेनेवा स्विट्जरलैंड है, ठीक है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन मैंने अभी बताया जेनेवा स्विट्जरलैंड है। डब्ल्यू एच ओ का भी यही है, ठीक है। W I P O World Intellectual Property Organization का भी यहीं पर है और वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का भी यहीं पर है। तो ये कुछ ऑर्गेनाइजेशन हैं जिनका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में, ठीक है। तो एक बार रिकैप भी हो रहा है और कुछ जो मैं नहीं बताया वो यहाँ पर मैं गो थ्रू भी कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे नेक्स्ट जो है स्विट्जरलैंड में लुसान, लुसान स्विट्जरलैंड में जो हेडक्वार्टर्स हैं जिन ऑर्गेनाइजेशंस का, उनको जरूर गो थ्रू कर लीजिएगा। जैसे कि International Hockey Federation, International Boxing Association, World Archery, ठीक है, आर्चरी की बात कर रहा हूँ, तीरंदाजी की बात कर रहा हूँ, International Table Tennis Federation, International Golf Federation और वर्ल्ड रोइंग फेडरेशन, ये सारे स्पोर्ट्स के आप देख रहे होंगे इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? लुजान स्विट्जरलैंड में है। तो ये आपको याद रखना है क्योंकि मैंने अभी बताया ना, जो मैंने वहां पर नहीं बताया वो मैं कुछ यहाँ पर जिनके हेडक्वार्टर्स बता रहा हूँ उनको आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं हेडक्वार्टर्स इन वियना ऑस्ट्रिया, ठीक है।
इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, इसका headquarter that is I A E A, इसका हेडक्वार्टर याद रखिएगा वियना में है। और ओपेक, अभी ओपेक को डिस्कस कर रहा था मैं, organisation of petroleum exporting country, इसका भी हेडक्वार्टर वियना ऑस्ट्रिया में है। तो ये सारे हेडक्वार्टर्स याद रखिएगा, एक बार रिवाइज करा रहा हूँ, याद हो जाएंगे आपको, ठीक है। Paris France, Paris France, France आप शायद आपने सुना होगा कभी, यूरोप पे आपके जाने का प्लान भी होगा। फ्रांस की कैपिटल है पेरिस, वहां पे हेडक्वार्टर किसका है, वहां पर है that is UNESCO का हेडक्वार्टर वहां पर है, ठीक है। अभी मैंने बताया था आपको OECD, organisation of economic cooperation development, याद इसका हेडक्वार्टर वहां पर है, है ना। International astronomical union A A I A U का हेडक्वार्टर वहां पर है, और इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी इसका हेडक्वार्टर यहाँ पर है। तो याद रखिएगा ये सारे हेडक्वार्टर्स मैं एक बार रिवाइज करा रहा हूँ, इसमें से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। चलिए आगे बताऊं तो है हेडक्वार्टर कनाडा, मॉन्ट्रियल कनाडा में किसका हेडक्वार्टर है, वो है world anti doping agency, important है। International air transport agency association, international air transport association और इंटरनेशनल सिविल एसोसिएशन ऑर्गेनाइजेशन, याद रखिए आई सी ए ओ, इन सब का हेडक्वार्टर कहां पर है, that is Montreal Canada. Okay, तो जो ऑर्गेनाइजेशंस जिसके हम डिटेल्स बताई थी वो तो मैंने बताई दी है, प्लस जिनके हेडक्वार्टर्स इंपॉर्टेंट है उसको मैं लास्ट में गो थ्रू कर रहा हूँ। इसमें आपको सारी चीज़ें एक लेक्चर में ही मिल जाए, आपको अदर कोई भी चैनल या लेक्चर को फॉलो करने की जरूरत नहीं पड़े। ओके, ब्रुसेल्स बेल्जियम, इसमें नाटो का हेडक्वार्टर है, याद रखिएगा, और यूरोपियन यूनियन, दोनों इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, दोनों का हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। बेल्जियम आप सबको ही पता होगा, यूरोप पे कंट्री है। ओके, नेक्स्ट अगर बात करूं लंदन यूके, लंदन यूके में बड़ा इंपॉर्टेंट है। एमनेस्टी इंटरनेशनल पूछा जाता है, एमनेस्टी इंटरनेशनल का हेडक्वार्टर का लंदन यूके में है ना। E I U economic intelligence unit, इसका भी पूछा जाता है। इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन ये भी पूछा जाता है, और कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस, ये सारे पूछे जाते हैं। इनका हेडक्वार्टर है लंदन यूके में। एक क्वेश्चन बाहर नहीं आएगा मेरे इस लेक्चर को आपने एंड तक फॉलो किया होगा, सारे क्वेश्चन आपको बन जाएंगे और अदर कोई भी फॉलो करने की जरूरत नहीं होगी, ठीक है। और लास्ट कुछ स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनके हेडक्वार्टर्स जो एग्जाम में आ सकते हैं, जैसे कि इंटरनेशनल बास्केटबॉल फेडरेशन, इसका देखिए स्विट्जरलैंड में मीस है, ठीक है, अलग-अलग जगह इसलिए बता रहा हूं मैं यहाँ पे, ठीक है। वर्ल्ड एथलेटिक्स का मोनाको है, ठीक है। इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन का मुनिच जर्मनी है। इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन का लंदन इंग्लैंड है। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का कुआलालंपुर मलेशिया है। वर्ल्ड चेस फेडरेशन का एफ I D E जिसे कहते हैं लुजान स्विट्जरलैंड है, ठीक है। तो ये कुछ अदर स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन थी जिनके हेडक्वार्टर्स मैंने आपको बता दिए। तो सारे हेडक्वार्टर्स, जितने भी हेडक्वार्टर्स है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, वो सारे इस लेक्चर में डिस्कस हुए हैं। इन सबको एक बार गो थ्रू करके चले जाना, इसी से क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। ओके, तो आपने देखा हो किस तरह मैंने पूरे डिटेल में लेक्चर को समझाया है और सारी चीज़ें यहाँ पर कवर की है। ओके, अगर आपको ऐसे लेक्चर्स कहीं सिंगल लेक्चर में हर चीज़ें मिल जाती हैं और आपका बेनिफिट होता है, याद है इसका पीडीएफ भी टेलीग्राम में मिल जाएगा आपको। तो आप हमें कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो हमारा क्यूआर कोड है, फोन पे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी है। ये एक वॉलंटरली डोनेशन होती है, अगर आपकी हेल्प हो रही है, अगर आप केपेबल हैं तो आप डोनेट कर सकते हैं, नहीं कर सकते तो वीडियो को लाइक तो कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इससे भी हमें बेनिफिट होता है। ओके, तो do like and subscribe our channel. Okay, अब आप कहेंगे सर ये आपने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के सारे हेडक्वार्टर्स बता दिए, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता दिए, इसके बाहर कुछ नहीं आएगा? कुछ भी नहीं आएगा।
बस अब आएगा क्या, जनरल स्टडीज। जनरल स्टडीज मतलब पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, इसका क्या करें, इसी के लिए मैं आपको अपने Handwritten Notes प्रोवाइड करता हूँ। देख सकते हैं पॉलिटी के Handwritten Notes हैं, हर चीज़ें पॉइंट फ्रेम हर चीज़ें यहाँ पर कवर की गई हैं, ठीक है। तो इन नोट्स को आप ऑर्डर कर सकते हैं, हर सब्जेक्ट के नोट्स अवेलेबल हैं, चाहे वो साइंस का हो, चाहे वो इकोनॉमिक्स हो, ठीक है, आपका एनवायरनमेंट हो, सारे बुकलेट्स, इकोनॉमिक्स हो, सारे नो Current Affairs की बुकलेट हो, मैं आपको Current Affairs की बुकलेट बता देता हूँ, ये सारी चीज़ें याद रखिए, मॉडर्न हिस्ट्री हो, एवरीथिंग इज अवेलेबल, ठीक है। Current Affairs की भी आपको, जैसे आपने Current Affairs पढ़ लिया, अब आप कह रहे होगे सर Current Affairs की क्या कोई बुकलेट मिल जाएगी ईयरली? बिल्कुल मिल जाएगी, ठीक है। क्या सर हम ऑर्डर नहीं कर पा रहे, टाइम कम है, तो क्या सॉफ्ट कॉपी में मिल जाएगा? वो भी मिल जाएगा। मिलेगा कैसे अब आप सोचोगे, नंबर दिया हुआ है मेरा कॉन्टैक्ट, इस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। आप चाहें तो Application से भी डायरेक्टली बाय कर सकते हैं। Application का नाम है Dewashish Classes, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप चाहे तो ऐप डाउनलोड करें, वहां से भी आप नोट्स खरीद सकते हैं, क्लासेस बाय कर सकते हैं और वहां से आप चीज़ों को पढ़ सकते हैं प्रॉपरली, वहां पर भी आपको सारी चीज़ें अवेलेबल हो जाएंगी। ओके, तो यहाँ पर आपने देखा, मैं और इवन आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो, प्री मेंस की क्लासेस चाहिए, आप स्टेट सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हो, जनरल स्टडीज की क्लासेस चाहिए, अरे किसी की भी नोट्स चाहिए आपको, कॉन्टैक्ट करो, हर चीज़ मैं आपको बताऊंगा, सैंपल भी आपको दिखाऊंगा, उसके बाद आप परचेज कर सकते हो। उसके लिए Application जरूर डाउनलोड करो, वहां पर हर चीज़ें मेंशन है। ओके, यूपीएससी के कंप्लीट कोर्सेज है, एनसीईआरटी, आंसर राइटिंग सीरीज, सब कुछ हम प्रोवाइड कर रहे हैं, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। कम टाइम पे एकदम टू द पॉइंट पढ़ाते हैं, है ना। यहाँ पर आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा, कम टाइम पे ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं होगा आपका। याद रखिए कि आप बहुत देर का लेक्चर देख रहे हो, कम आउटपुट मिल रहा है, इनपुट आउटपुट मिल रहा है आपको, या ज़्यादा आउटपुट मिलेगा आपको, ठीक है। अगर आपको इस तरह की इनिशिएटिव पसंद आता है, ऐसे इनिशिएटिव्स को लाइक करना जरूरी है, ऐसे इनिशिएटिव्स को शेयर करना जरूरी है, इसमें ऐसे ही लेक्चर्स एग्जाम में लोग बनाएं। ओके, मैं अदर यूट्यूबर से भी बोलूँगा कि जो पढ़ा रहे हैं, टीचर्स पढ़ा रहे हैं, वो भी कम टाइम पे ज़्यादा पढ़ाने पे फोकस करें, जिससे ज़्यादा कंटेंट आप तक पहुंच सके। अगर आप भी चाहते हैं ऐसे इनिशिएटिव्स हों तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट बताएं कि आपको अदर कौन सा टॉपिक चाहिए, मैं सारे टॉपिक को एक सिंगल लेक्चर में प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। पीडीएफ कहाँ मिलेगी इस लेक्चर का, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। So thank you everyone, I hope आपको लेक्चर समझ में आएगा। प्लीज़ जाते आते मैं ज़रूर रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। ओके, थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।